तो पावर बी आई सीखते सीखते हम आ गए हैं ट्रांसफॉर्म कॉलम पे। इससे पहले की क्लासेस में हमने होम वीडियो होम टैब की पूरी ख़त्म कर चुके हैं। अब हम आ गए हैं ट्रांसफॉर्म में। तो ट्रांसफॉर्म में जैसे ग्रुप बाय है, एक ग्रुप बाय हम होम में आपको बता चुके हैं कि ग्रुप बाय क्या करता है, सेम चीज़ यहाँ पे आया हुआ है। Then first row header, जब आप data कनेक्ट करते हैं हीडर रीड नहीं कर पाता है तो आप इसको फर्स्ट रो हीडर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे शॉर्टेड और ए चेंज टाइप और प्रमोट हीडर हटा दिए तो अब data यहाँ पे देख लीजिए सिर्फ कॉलम वन टू थ्री इस तरह से आ रहा है। हमारा डेट हमारा जो हीडर है ना उसको हीडर ना मान के data मानना है, तो उस समय इसको यूज करते हैं यूज फर्स्ट हीडर, यहाँ पे use row as a header या header as a first row, दोनों को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक किया, हमारा चेंज हो गया। अब बात करते हैं इसमें ट्रांसफॉर्म की। तो उसके लिए हमें एक समरी data चाहिए होगा जहां हम ट्रांसफॉर्म का इस्तेमाल कर सकें। वैसे सूट सीट टू ही है तो इसको हम समराइज कर देते हैं। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे आ, एक ऑप्शन यहाँ पे आता है ट्रांसफॉर्म में, वो आता है पिवट कॉलम। पिवट कॉलम पे क्लिक करेंगे और हम यहाँ एडवांस ऑप्शन में सम करना है एंड और एक एक मिनट एक मिनट ये गलत हो गया। ये देखिए कभी कभी क्या होता है कि हमारा जो ये होता है कॉलन जो होता है और रो हो जाता है, रो जो कॉलन होता है, जैसे हम लोग Excel में पेस्ट एज ए ट्रांसफॉर्म करते थे ना, सेम यहाँ अगर ट्रांसपोज पे क्लिक करते हैं तो ये आपका ट्रांसपोज हो जाता है। ऐसे ही आपको देखिए इसको एज ए रो नहीं माना तो यहाँ पे वापस ट्रांसपोज करेंगे तो ये आपका नॉर्मल data आ जाएगा, और ट्रांसफॉर्म करेंगे तो रो को column vertical to horizontal, horizontal to vertical, इसका इस्तेमाल हम करते हैं। सिंपल ट्रांसफॉर्म में अगर हम करते हैं horizontal to vertical and vertical to horizontal हम ट्रांसफॉर्म में करते हैं, जैसे कि हमने यहाँ। अब इसमें आता है रिवर्स। रिवर्स रिवर्स मतलब जैसे देखिए पूजा, मोहन, उदय, योगेश आ रहा है ना, अगर मैंने इसको रिवर्स रो कर दिया तो देखिए रवि, योगेश, उदय, मोहन, पूजा, मतलब जो पूजा सबसे पहले था वो लास्ट में आ गया। मैं दोबारा करके दिखाता हूँ। मैंने जस्ट यहाँ रिवर्स रो पे क्लिक किया तो ये देखिए रिवर्स हो गया। तो ये रिवर्स रो इसके लिए यूज की जाती है। फिर आता है काउंट ऑफ रो। जब क्लिक करेंगे काउंट ऑफ रो में तो ये आपका रो का जो काउंट है वो काउंट दिखा देगा। अब काउंट में भी आप स्टैंडर्ड कैलकुलेशन कर सकते हैं, डिवाइड, मल्टीप्लाई, ऐड वगैरह कर सकते हैं, लेकिन ये काउंट पे नहीं होगा, कहीं और होता है। इसके बारे में भी हम आपको थोड़ी देर में समझाते हैं। तो ये आपका काउंट हुआ है। काउंट होने के बाद हम बात करते हैं एनी कॉलम, जैसे कि डिडक्ट data टाइप। तो यहाँ पे इसको देख के data टाइप को डिडक्ट करके बता देता है कि हाँ ये टेक्स्ट है। अदरवाइज आप यहाँ पे चेंज data टाइप पे भी जाके अपना data टाइप चेंज कर सकते हैं। तो data टाइप चेंज करने के लिए आप इस पर भी क्लिक करके data टाइप को चेंज कर सकते हो और आपको चेंज data टाइप पे भी जाके अपने data को चेंज कर सकते हो। तो data कितने तरह के होते हैं जान लीजिए। होल नंबर मतलब कि विदाउट डेसिमल, इसमें डेसिमल नहीं आएगा। करेंसी, करेंसी करते इसके आगे जो आपका करेंसी का जो सिंबल है वो सिंबल लग जाएगा आपका। देखिए यहाँ डॉलर लग गया, अब डॉलर के जगह पे आप जो लगाना चाहे लगा सकते हैं। उसके बाद क्योंकि यहाँ पे करेंसी के बाद बात करते हैं आपका होल नंबर, मतलब कि कोई डेसिमल नहीं, जैसे पहले सबसे पहले वही था परसेंटेज, इसको परसेंट में कन्वर्ट कर देगा। उसके बाद अगर इसको हम करते हैं date and time, data time में, तो लेकिन सिर्फ मुझे डेट चाहिए तो सिर्फ डेट, टाइम चाहिए तो सिर्फ टाइम, डेट एंड टाइम और टाइम जोन दोनों दिखाएगा। ड्यूरेशंस मतलब कि ये आवर्स में दिखाएगा कितना घंटा है, चौबीस घंटा पच्चीस, क्योंकि अगर टाइम लेते हैं तो आपका चौबीस घंटे से ऊपर नहीं दिखाएगा, लेकिन आपका ड्यूरेशन है छब्बीस घंटा, आपका सैंतीस घंटा, तीस घंटा, जो ओवर टाइम टाइप का जो होता है वो ड्यूरेशन में डालेंगे। टेक्स्ट आपका टेक्स्ट आएगा, ट्रू फॉल्स, ये जस्ट ट्रू फॉल्स बताएगा कि one is the true otherwise false, तो ट्रू फॉल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, वन और जीरो को ट्रू फॉल्स में कन्वर्ट कर देगा। ये आपका data टाइप। तो data टाइप data टाइप में क्या हुआ, अपने आप कर दिया। रिनेम, डबल क्लिक करके ऐसे कॉलम का नेम चेंज करते हैं, वही आपका रिनेम है। रिप्लेस, या मैंने आपको बताया था कि आपको कोई वैल्यू किसी अनदर वैल्यू से रिप्लेस करना है तो आप रिप्लेस में इसका यूज कर सकते हैं। जैसे मैं अगर आ, कविता को कानपुर करना चाहता हूँ तो यहाँ पे कविता और यहाँ पे कानपुर। तो इसमें data में आप मैनुअली कोई एंट्री नहीं कर सकते हैं, लेकिन रिप्लेस आप कर सकते हैं। कानपुर हो गया। अब डबल क्लिक करके चाहेंगे कि मैं इसको कुछ चेंज कर दूं तो चेंज नहीं कर सकते, बट रिप्लेस से आप उसको रिप्लेस कर सकते हैं।
फिल जो होता है ऊपर की चीज़ें नीचे डाउन करने के लिए होती है फिलअप, लेकिन इसका यूज आ, हम लोग नहीं करते क्योंकि ये इतना कारगर चीज़ नहीं होता है, इसे छोड़ देते हैं। अब आते हैं पिवट कॉलन। आपकी जो कॉलन है उसको पिवट में करने के लिए इसका यूज करते हैं पिवट कॉलन। जैसे सी टू हमने यहाँ कनेक्ट किया हुआ है और मान लीजिए कि मैंने दिसंबर तक है, इसी का लेते हैं, शीट वन का लेते हैं और इसकी हम डुप्लीकेट कर देते हैं। यहाँ पे डुप्लीकेट में क्या हुआ कि हमारा data चेंज नहीं हुआ। अब मैं जैन से लेकर दिसंबर तक को क्या कर देता हूँ, हाइड कर देता हूँ। एक कॉलन में था ना हमारा चूज कॉलम्स, यहाँ से मैं जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई ये पूरा हटा देता हूँ। अच्छा इसमें नहीं है ना, दिसंबर रहने देता हूँ। तो अगर इसको सेलेक्ट करके अगर हम पिवट कॉलन करते हैं तो क्या होता है, तो ये आपका कॉलन बाय होता है, लेकिन इसमें दो कॉलन अगर रहेगा तो सही रहता है, दो कॉलन होने पे सही रहता है। तो चलिए दो कॉलन वाला data हम यहाँ पे लोड करते हैं। हमने पिछले वीडियो में बताया था कि हम data सोर्स जो है डायरेक्टली यहीं से लोड कर सकते हैं। तो हमने फ्रॉम फाइल किया और हम चले गए जी में पावर क्यूरी के फोल्डर में और इन data को हम यहाँ से सेलेक्ट करके इंपोर्ट करते हैं। हमने data को सिलेक्ट कर लिया, then okay. अब यहाँ पे नेम और सिटी और जैन फॉर मार्च है, तो चूज कॉलम पे आते हैं और ये जो सिटी रहने देते हैं, बाकी को यहाँ से हम हटा देते हैं, जोन में रहते हैं टोटल रहने देते हैं और आईडी भी यहाँ से रिमूव कर देते हैं। अब इस कॉलम को सेलेक्ट करते हैं और सेलेक्ट करने के बाद ट्रांसफॉर्म कॉलम में पिवट कॉलम करके ओके कर देते हैं। नेम ऑप्शंस हमने यहाँ पे बोला नहीं, सम किसका करना है, तो सम करना है जी टोटल का एंड ओके। ये देखिए ये आपके एक पिवट टेबल की तरह हो गया कि नेम आ गई और आपके सिटी आ गए और आपके जितने भी टोटल थे ना यहाँ पे सम होके आ गए, बिल्कुल पिवट टेबल की तरह। जैसे पिवट टेबल में हम यूज करते हैं उसके तरह आपका यहाँ आ गया। और अनपिवट टेबल तो हमने लास्ट टाइम में आपको बताया ही, और मूव भी बताया था कि हम इसको किसी भी कॉलम को अपने हिसाब से कहीं भी मूव कर सकते हैं।
सॉरी लिस्ट पे क्लिक हो गया, कहीं भी इसको यहाँ से मूव कर सकते हैं। इसे उठा के हमने यहाँ से मूव करना सिखाया था आपको, तो कहीं भी इसको मूव कर सकते हैं मूव से। अब आता है कन्वर्ट टू लिस्ट, ये लिस्ट को कन्वर्ट कैसे करेंगे। तो मैं एक बार इस सारा इसको हटा देता हूँ। अब इस लिस्ट को सेलेक्ट किया और यहाँ पे कन्वर्ट इन लिस्ट पे क्लिक किया तो ये यहाँ देखिए पूरा नाम आ गया, बट ये नाम रिपीटेड आ रहे हैं, यूनिक नहीं आ रहा है। क्या आ रहा है? रिपीटेड आ रहा है, सिंपल सा। तो यहाँ आपको रिमूव डुप्लीकेट कीजिए और आपके पास वही नाम आएंगे जो सिर्फ एक बार है, जो मल्टीपल टाइम्स है वो नाम नहीं आएगा। अगर मैं इसको टू टेबल में क्लिक कर दिया एंड जस्ट कुछ नहीं करना उसको, यहाँ पे और भी चीज़ें हैं लेकिन जस्ट ओपन कर दीजिए तो ये आपका जस्ट टेबल आ गया। तो ये चीज़ें आप डुप्लीकेट data पे कीजिएगा क्योंकि आपका ओरिजिनल data भी चेंज हो जाएगा। फिर यहाँ से स्टेप को नन कीजिएगा तो फिर आपका नॉर्मल हो जाएगा, लेकिन जो लास्ट होगा वही data आपके Excel में वापस इंपोर्ट होके आएगा। तो लिस्ट हम बना सकते हैं, लिस्ट बहुत चीज़ों के लिए बनाते हैं। जैसे हमने आपको फंक्शन में देखा होगा, पैरामीटर्स में भी हम लिस्ट जो है किसी क्यूरी या टेबल से ले सकते हैं, इस तरह की लिस्ट भी बनाई जा सकती है। तो पिवट अनपिवट लिस्ट। अब बात करते हैं स्प्लिट, और हम स्प्लिट स्प्लिट आपके साथ बातचीत कर चुके हैं क्योंकि हमने होम मेनू बार में आपको स्प्लिट पढ़ाया हुआ है। स्प्लिट के बाद हम बात करते हैं फॉर्मेट की, कि आप अपने data की किस तरह की फॉर्मेट करते हैं। तो ये फॉर्मेट आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैंने सिलेक्ट करके अगर मैंने इसको अपर केस कर दिया तो पूरा अपर केस में हो जाएगा, लोअर केस किया तो पूरा लोअर केस में आ जाएगा, कैपिटलाइजेशन ईच वर्ड तो पहला लेटर बड़ा हो जाएगा। ट्रिम करते हैं तो आपकी जो स्पेसेज है वो रिमूव हो जाती हैं। अगर मैं यहाँ से क्लीन करता हूँ तो data हमारा क्लीन हो जाता है। एड प्रीफिक्स, तो एड प्रीफिक्स में हमने यहाँ पे लिख दिया S O sales officers and space देके ओके कर देंगे। देखिए सबके आगे एस ओ लग गया। इस तरह की चीजें आप किसके साथ कर सकते हैं, एड प्रीफिक्स या सफिक्स। सफिक्स में लास्ट में कुछ जोड़ना चाहते हैं तो लास्ट में कुछ जोड़ सकते हैं प्रीफिक्स और सफिक्स की यूज करके। अब बात करते हैं हम मर्ज कॉलम की। जैसे आपको बहुत दो तीन कॉलम्स है, यहाँ पे मैंने दो तीन तीन कॉलम ले लिया और इसको मर्ज कॉलम कर दिया। मर्ज कॉलम कर यहाँ पे मर्ज है, यहाँ पे सेपरेटर अब इसमें नहीं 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 मर्ज कॉलम का यूज इसके लिए नहीं होता कि इकट्ठा कर देगा। जैसे नाम और सिटी को मैं इकट्ठा मर्ज करना चाहता हूँ, मतलब कि कंबाइन ज्वाइन करना, तो हम कॉन्करेंट के थ्रू करते हैं ना, सेम उसी तरह से। और बीच में क्या चाहिए हमें, हमने बोला बीच में कॉमा का सेपरेटर हो, एंड ओके किया तो आप यहाँ देखेंगे ये आपका यहाँ पे कॉमा का सेपरेटर है। फिर एक्सट्रैक्ट फॉर, यहाँ पे फर्स्ट करेक्टर लास्ट करेक्टर, मुझे फर्स्ट करेक्टर अलग करना है, लास्ट करेक्टर अलग करना है, या रेंज अलग करना है। तो रेंज पे क्लिक करके हमने बोला स्टार्ट वन से हो और नंबर ऑफ करेक्टर दो अलग हो, तो एस ओ जो है वो यहाँ पे अलग होके अलग कॉलम में आ जाएगा। Text before delimiter, text after delimiter कर सकते हैं, टेक्स्ट बिटवीन डिलिमिटर, ये एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। टेक्स्ट टू कॉलम टाइप का ही होता है, इससे पहले भी आपको हम स्प्लिट कॉलम जैसा ही भी होता है, बट स्प्लिट कॉलम में क्या होता है, दोनों अलग होते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने लिख दिया रेंज, रेंज में हमने यहाँ पे जीरो से कर दिया और यहाँ पे नंबर ऑफ तीन करेक्टर लेके ओके कर रहा है, तो देखिए एस ओ वाला एस ओ आ गया, बट आपका जो नेम था ना वो गायब हो गया। बट स्प्लिट कॉलम में ऐसा नहीं होता है, दोनों रहता है, नेम गायब नहीं होता है, बट एक्सट्रैक्ट में आपका कॉलम भी गायब हो जाएगा। तो ये चीज़ें आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद स्टैटिक्स पे आते हैं। स्टैटिक्स पे आने के लिए मुझे एक बार छोटा टेबल चाहिए होगा ताकि आप समझ पाएंगे। जैसे हाँ, इस पे सेलेक्ट करते हैं। स्टैटिक्स में जैसे मुझे कुछ ऐड करना है, सम करना है। अच्छा, सबसे पहले तो ये नंबर है, इस पे स्टैटिक्स वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि नंबर जो है टेक्स्ट है, तो इसको सिलेक्ट करके मैं इसको होल नंबर कर देता हूँ। अब जो है इस पे स्टैटिक्स आपका वर्क करेगा। स्टैटिक्स में सम है, मान लीजिए हर यहाँ पे सबका सम दिखा दिया आप ओवरऑल। इसका यूज हम आगे आपको करके दिखाएंगे क्या यूज होता है इसका स्टैटिक्स में। और इसके बाद यहाँ पे आपका minimum, maximum, average, standard deviations, count values, count distinct number, distinct value, ये सब यहाँ से आपको काउंट करके देगा। और जैसे मान लीजिए, चलिए मैं चलते हैं data शीट पे और हम जो है सबसे पहले तो आते हैं इसमें और हम कुछ कॉलम्स यहाँ से हटा देते हैं ताकि एक दो कॉलम ही दिखेगा तो सही दिखेगा।
टोटल रहने देता हूँ, बाकी सर हटा देता हूँ। अब इस पे अगर मान लीजिए स्टैटिक्स में आते, अगर मैं इसको सम करता हूँ तो ओवरऑल सम दिखा रहा है जो आप देख पा रहे हैं। और सम के बाद अगर इसमें मैं ट्रांसफॉर्म में आता हूँ, यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो ये बताया किस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना। तो मान लीजिए मुझे टू से मल्टीप्लाई, इस पर मैंने डाल दिया कि टू से मल्टीप्लाई है, तो सबको टू से मल्टीप्लाई करके रिजल्ट दे देगा। सिंपल सबका रिजल्ट नहीं देगा, बस मल्टीप्लाई कर देगा। लेकिन ये जो चीज़ें यहाँ पे दिख रहा है, mid, median, average, standard deviation, count, count distinct, ये ये आपको यहाँ पे ऊपर, ये यहाँ पे आपको क्या करके देगा, एक सिंपल रिजल्ट में देगा। लेकिन अगर आप कुछ इस पे एडिशन, कुछ कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो जनरली हम ऐड कॉलम में जाके, कस्टम में जाके करते हैं ताकि एक नया कॉलम बन के आ जाए। लेकिन नहीं, मुझे जो टोटल है ना मुझे इसी में करना है, तो ट्रांसफॉर्म में आपका यहाँ स्टैंडर्ड होता है, स्टैंडर्ड पे इसका यूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मल्टीप्लाई आपका है, कुछ मान लीजिए मुझे इसमें सब में हज़ार ऐड करना है तो थाउजेंड नंबर वैल्यू दे दिया, सब में थाउजेंड को ऐड कर देगा, पूरे नंबर में थाउजेंड ऐड कर देगा। इसी तरह से मल्टीप्लाई करना है, सब्जेक्ट करना है, परसेंटेज लगाना है, राउंड करना है, मॉडरेट लगाना है, तो ये सारा कैलकुलेशन आप जो है इस पर आसानी से कर सकते हैं। अब साइंटिफिक की बात करें, मुझे इसको एब्सोल्यूट वैल्यू करना है, अगर माइनस प्लस में है तो आप एब्सोल्यूट वैल्यू करेंगे तो माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस भी प्लस रहेगा। पावर, इसका स्क्वायर क्यूब पावर निकाल सकते हैं, स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं, एक्सपोनेंट निकाल सकते हैं, लॉन्गरिथम निकाल सकते हैं बेस टेन लेके, फैक्टोरियल निकाल सकते हैं इसका आप। तो यहाँ ये सारे मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर सकते हैं। ट्रिग्नोमेट्री वगैरह भी वही है, साइन, कॉस, एंगल, ये सब चीज़ें कर सकते हैं। हालांकि इसकी ज़रूरत data रिपोर्ट ऑटोमेशन में नहीं पड़ता, इसको राउंड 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 कर सकते हैं। अगर आपके डेसिमल में है तो यहीं से आप इसको राउंड कर सकते हैं। information में आप देख सकते हैं कि ये इवन है, अगर इवन होगा तो ट्रू आएगा, अदरवाइज फॉल्स आएगा, लेकिन सेम कॉलम में आएगा। इसलिए इस सब का यूज हम लोग नहीं करते क्योंकि कॉलम रिप्लेस हो जाती है, इसका यूज हम लोग करते हैं रेयर केस में। अब बात करते हैं डेट एंड टाइम की। तो आप अपना डेट एंड टाइम कर सकते हैं कि आप यहाँ पे अपना डेट वगैरह निकाल सकते हैं, बट मेरे पास data डेट की नहीं है। तो एक बार चलिए Excel में एक छोटा सा data बनाते हैं डेट का और फिर आते हैं पावर बी आई पे। चलिए तो यहाँ पे हम देते हैं date, name and quantity, simple सा। तो हमने यहाँ से डेट लेके नीचे तक डाल लिया, नेम भी डाल देते हैं, और यहाँ क्वांटिटी के लिए हम रैंड बिटवीन का फॉर्मूला लगाते हैं और नीचे तक इसको ड्रैग कर देते हैं। सेलेक्ट किया, data मेनू में गए, other query from range, okay, और सीधे आ गए पावर क्यूरी। अब पावर क्यूरी में मैंने इसको सेलेक्ट किया और यहाँ हम ट्रांसफॉर्म में आते हैं, डे, इसमें हमने एज ले लिया। ये एज आपको कैलकुलेट एज आपको दिख रहा है दो सौ नौ। अभी डेज में है टाइम फॉर्मेट में, इसमें टाइम फॉर्मेट में। अभी टाइम फॉर्मेट को मैंने कर दिया इसमें होल नंबर में, तो ये आपको जो है दिन में नंबर ऑफ डेज में निकाल के आपके सामने दे दिया कि नंबर ऑफ डेज में ये हमारा टाइम है। डिफरेंस है करेंट system डेट से लेके जो डेट है, जो डेट डला हुआ तब तक की। ये डेट में एज का यूज होता है। यहाँ पे डेट ओनली, तो सिर्फ आपका डेट दिखेगा। उसके बाद ईयर, मुझे ईयर चाहिए तो सिर्फ ईयर दिखेगा। अब वापस हटाइए तो वापस डेट यहाँ पे आ जाएगा हमारा। उसके बाद मंथ, मंथ दिखेगा, क्वार्टर, क्वार्टर दिखेगा, क्वार्टर यहाँ पे क्वार्टर ऑफ ईयर, एक क्वार्टर दिखेगा आपका। वापस इसको स्टेप को हटाते हैं। वीक है आपका वीक दिखेगा, डे है आपका डे दिखेगा, same day, day of week, कौन सा डे वीक है डे का, तो जीरो से चालू होगा तो आपका डेज आ जाएगा। तो इस सब के लिए हम week day, work day formula वगैरह यूज करते हैं। लेटेस्ट, लेटेस्ट हमारा ये दिखा रहा है कि लेटेस्ट डेट ये है हमारा। ये चीज़ें हम यहाँ से करते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो टाइम में भी इसी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, सिंपल से। और ड्यूरेशन, ड्यूरेशन है तो टाइम अगर होगा तो आपको पता चल जाएगा टाइम का यूज क्या चीज़ के लिए होता है। ऐसे टाइम में मुझे टाइम ओनली देखना है, आवर देखना है, मिनट देखना है, सेकेंड देखना है। इसके बाद इसमें ड्यूरेशंस, मतलब कि अगर टाइम बीस घंटे पच्चीस घंटे में है तो इसका यूज कर सकते हैं। बाकी स्ट्रक्चर कॉलम के बारे में अगली क्लास में आपके साथ बातचीत करेंगे। Thank you.